दोस्तो जैसा कि आप सब जानते हैं कि चीन की नजर अक्सर भारत की अरुनाचल परदेश पर रहती है और वैं आये दिन इससे जुड़े तरह-तरह के बयान देकर इसे अपना ही इलाका बताता रहता है और इस दोरान कोई ओर दूसरा देश भी आ गया कर भारत की मदद नहीं करता लेकिन हाली में फ्रांस ने कुछ ऐसा आकर दिखाया जिससे चीन को बहुत बड़ा जटका लगा दोस्तो आपको बता देखे रुनाचल परदेश मामले में अचानक से फ्रांस भारत के सपोर्ट में उतराया है और उसमें चीन को काफी करारा जवाब दिया जिसने चीन को हैरान कर दिया है अब आपको इस खबर के बारे में थोड़ा ओर डिटेल में बताते हैं कि आखिर फ्रांस ने क्या कुछ किया और चीन को किस तरह से करारा जवाब दिया है दोस्तो भारत ने जब से फ्रांस के साथ रापेल की डील साइन की है और फ्रांस से 36 रापेल करीदे हैं तब से फ्रांस के भारत के साथ दिवपक्षे संबंद और भी गहरे होते नजरा रहे हैं जिसका नतीजा भी अब दिखने लगा है और अब भारत के सपोर्ट में आकर फ्रांस ने चीन के खिलाब एक ऐसा कड़ा कदम उठाया है। अब नाचल परदेश से 11 इलाकों को अपनी चीनी भासा में नए नाम भी दिये थे। लेकिन इसके बाव जूद दुनिया के बाकी किसी देश ने इस पर अपनी विचार आगे नहीं रखे। लेकिन दोस्तों हाली में आ रही अपडेट के अनुसार फ्रांस ने अब नाचल प अब नाचल परदेश के दोरे पर गए थे। देश के आजादी के 75 वर्स में ऐसा पहली बार हो रहा है कि फ्रांस ने अब नाचल परदेश में अपनी इंवल्मेंट दिखाई हो और वैं भी भारत से जुड़ कर। भारत में मुझूद फ्रेंच अमबेश्डर इमेनवल ल अपने इसे दोरे के चलते अरुनाचल परदेश के लेप्टिनेंट गवर्नर केडी पटनायक से मिले और लंबी बाचीत के चलते उन्होंने फ्रांस की तरब से अरुनाचल परदेश की सरकार के साथ को बढ़ाने और संबंदों को मजबूत करने की इच्छा व्यक्त की ले या दोरा पूरी तरह से दोनों देशों के बीच के healthy relationship को दरसाता है जिसके बाद से ऐसा कहा जा रहा है कि आने वाले कुछ महिनों में फ्रांस की तरब से अरुनाचल परदेश में कुछ बड़े लेवल के investment हो सकते हैं दोस्तों जब भी भारत का कोई भी मंत्री अरुनाचल परदेश में भारत सरकार के corporation के साथ इतना बड़ा दोरा हुआ और meeting भी हुई और आगे investment भी होंगे और इन सब चीजों को चायना सिर्फ चुप चाप देखता रहा ना वे फिलाल कुछ बोल पा रहा है और ना ही आगे बोल पाएगा क्योंकि अब तक अरुनाचल परदेश इस मामले में भारत को सपोर्ट करने के लिए कोई और दूसरा देश सामने नहीं आया था लेकिन अब फ्रांस ने जिस तरह से आगे बढ़कर भारत को सपोर्ट किया है उससे ना सिर्फ भारत और फ्रांस के संबंद मजबूत होंगे बलकि चीन को करारा जबाब मिला है इस और अब आपको बताते हैं ऐसी ही एक और बड़ी खबर दोस्तों देखा जाए तो भारत और जर्मनी के बीच के रिष्टे काफी ज्यादा मजबूत है जिसके तहत कई जर्मन कंपनियां भारत के मार्केट में भी अच्छा खासा बिजनस कर रही है जिसमें आप जर्मनी की ओटो मुबाइल कंपनियों को साबतोर पर देख सकते है और साथ ही भारत और जर्मनी एक साथ अपने दिवपक्षिय संबंदों को मजबूत करने के लिए लगातार कोशी से कर रहे हैं पर इसी बीच एक ऐसा मामला सामने आया जिसने भारतियों लोगों को जर्मनी से काफी ज्यादा नाराज कर दिया और जब ये बात भारतियों जर्मनी में भी फेल गई तब जर्मनी के अंबेश्डर को यह अंदाजा हुआ कि अगर समय रहते उन्होंने अपनी एक कंपनी की गलती नहीं सुधारी तो भारत के साथ उनके दसकों से जो मजबूत संबंद बने वे हैं उसे एक बहुत बड़ा जटका लग सकता है और इसी बज़े से जर्मनी को भारत का मजाक उडाना इतना महंगा पड़ गया कि 48 घंटों के अंदर ही जर्मनी ने भारत से माफी मांगना सही समझा ऐसे में क्या है पूई खबर जर्मनी ने किस तरह से भारत का मजाक बनाया था और इसके लिए किस तरह उसने बाद में माफी बना कर भारत की इंसल्ट की दरसल यह कार्टून जर्मानी की एक प्राइवेट मेगजीन पप्लिकेशन ने पप्लिस की थी जिसमें उन्होंने भारत की बढ़ती आबादी का मजाक उड़ा थे वे एक तरफा एक ट्रेडिसनल लोको मोटिव को दिखाया था जो भारत की आबा पर भारत की बढ़ती आबादी का मजाक बनाया और यह बात बताने की कोशिश की की बले ही आज भारत की पोपुलेशन ज्यादा हो लेकिन डवलपमेंट के मामले में हमचीन के आसफास भी नहीं है जिस पर भारत की तरफ से काफी क्रिटिकल ओपीनियन देखने को मिला और क जर्मनी को भुगतना पर सकता है जिसे कंट्रोल करने के लिए अब भारत में जर्मनी के अमबेश्डर ने इस पूरे मामले पर एक बड़ा बयान देते वे यह बात खुल कर कही कि जर्मनी की मेबजीन जो कार्टून पब्लीश किया है वे ना तो हास्य पर है और ना ही उच और साथ ही उन्होंने यह भी कहा कि जिस भी कार्टूनिस्ट ने इस कार्टून को बनाया है उसे भारत का कोई भी अंदाजान नहीं है वहीं उन्होंने यह बात भी खुल कर कही कि जिस ने इस कार्टून को बनाया उसे खुद भारत आखर देखना चाहिए कि हमारा रेलवे ट्रांस्पोर्ट नेट्वर्ग कितना एडवांस है यहां तक कि भारत का दिल्ली मेट्रो तो अपने आप में ही एक अलग मिसाल बन गया है जिसकी टेकनोलोजी और प्लानिंग को समझने के लिए इसराइल की कम्पनिया भी भारत के साथ साजेदारी कर रही है उपर से भारत अपने रेलवे इंफ्रा स्ट्रक्चर को लगातार डवलप कर रहा है जिसके तहत दिल्ली मेरट और डीसी भी अब बनकर लगबग पूरी तरह से तयार है इसकी रिलीज इमेज और फूटेज अपने आप में काफी चोंकाने वाली है इतना ही नहीं बलकी सरकारी डाटा के साल 2025 तक भारत का टोटल रेलवे नेटवर्क 100% विद्यूत्ती करण के साथ 1.2 लाग किलूमीटर तक फेल जाएगा जो एक काफी बड़ी उपलपती होगी लेकिन भारत के खिलाब प्रोपोगेंडा और नफ्रत फिलाने वाले लोगों को हमारा यविकास नहीं दिखेगा जिसकी वज़े से भारत के साथ अपने दिवपक्षे संबंदों को बचाने के लिए खुद जर्मन अमबेश्डर ने बीच में खूदना सही समझा जिसे हम काफी अच्चा और सेंसिबल कदम मान सकते हैं और जर्मनी के इस कदम से भारत और जर्मनी के बीच जो इस गलती की वज़े से खटास आख सकती थी उसे जर्मनी के इस कदम ने ठीक दिया तो दोस्तों ऐसे में इस खबर के बारे में आपकी क्या रागी है हमें कमेंट करके जरूर बताए